नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण योजनाओं के बारे में। जो भी प्रीवियस ईयर पेपर में क्वेश्चन आए हुए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। इसमें हम टॉप 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। देखिए, एक वीडियो और आएगा जिसमें हम योजनाओं के बारे में चर्चा करेंगे अलग से, जिसमें सभी उत्तर प्रदेश की सभी योजनाओं के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। अब देखिए इसमें क्या है, ये क्वेश्चन क्या है, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जिसके बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं। और आपको जानकारी के हिसाब से बता दें कि जितनी भी योजनाएँ होती हैं, जो भी स्कीम होती हैं, मोस्टली क्या होता है ये पुरानी स्कीम ही होती हैं, लेकिन उनके कुछ ना कुछ समय पूरा होता है, उनके लिए कोई ना कोई बजट निर्धारण होता है, तो वही योजनाएँ वापस से रिपीट होती रहती है और पूछी जाती हैं। जो भी 2023, 24 या 22 में जो भी नई योजनाएँ होंगी उनके लिए एक सेपरेट वीडियो आपके लिए तैयार कर दिया जाएगा। तो चैनल पर बने भी रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे जिससे वीडियो आपके पास बहुत जल्दी पहुंच जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। पहला क्वेश्चन पूछा गया था जो कि UPPCS जुडिशरी से था, 2003 का, ये बहुत ही पुराना क्वेश्चन है। गोकुल ग्राम योजना का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है उत्तर प्रदेश से। देखिए, हो सकता है ये क्वेश्चन अभी ना आए, ये क्वेश्चन अभी ना पूछा जाए, लेकिन ये जो गोकुल ग्राम योजना है ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है और इसके तहत गांव-गांव जाकर गोवंश का निःशुल्क कृत्रिम गर्भाधान किया जाता है ताकि अच्छी नस्ल के गोवंश को बढ़ावा दिया जा सके। तो इसलिए ये योजना अभी पूछी जा सकती है इस वजह से, क्योंकि इस समय जो सरकार है वो गोवंश को बढ़ावा देने के लिए बहुत ही ज़्यादा तत्पर है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ की गई कन्या विद्या धन योजना उन लड़कियों के लिए जिन्होंने उत्तीर्ण किया है, क्या उत्तीर्ण किया है? ट्वेल्थ पास किया है। ट्वेल्थ पास जिन्होंने किया है उनके लिए कन्या विद्याधन योजना की शुरुआत की गई थी। और यह कब शुरुआत की गई थी? 2012 में। 2012 में जब उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री माननीय मायावती जी थी तो उन्होंने ये योजना शुरुआत की थी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कन्या विद्याधन योजना। और इसमें ट्वेल्थ पास आउट बच्चों, जो लड़कियां हैं, महिलाएं हैं, उनको क्या तीस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद प्रदान की गई थी जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश कृषि विविधीकरण परियोजना, जिसे यूपी डास्प के नाम से भी जाना जाता है, यह कब प्रायोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
केंद्र सरकार द्वारा और विश्व बैंक द्वारा। ये प्रायोजित योजनाएँ हैं और याद रखिएगा जो भी प्रायोजित योजना होती है वो किसी न किसी दूसरे के साथ मिलाप में ही शुरू की जाती है। केंद्र सरकार द्वारा की गई थी और विश्व बैंक द्वारा की गई थी। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एंड सी। और अगर ये जो पेपर हुआ था तब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप इनमें से कोई भी लगाइए, या तो इसके पूरे मार्क्स मिलेंगे, मतलब जितने भी मार्क्स का ये क्वेश्चन है उतने पूरे मार्क्स मिलेंगे या तो सभी को, या तो फिर क्या है ये क्वेश्चन को ड्रॉप किया जाता, डिलीट किया जाता कि ये हटा दिया जाता प्रॉपर तरीके से। तो ऐसे क्वेश्चन पर याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करना है क्योंकि पूरे मार्क्स अगर मिलने होंगे तो पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। विविध कृषि सहायता परियोजना डास्प का प्रथम चरण सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में विश्व बैंक की सहायता से प्रारंभ किया गया, जो मार्च 2004 तक चला। डास्प का द्वितीय चरण नवंबर 2007 में राज्य सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया, जिसे R K B Y B I यानी भारत सरकार द्वारा प्रायोजित किया गया। और चूंकि प्रश्न में चरण का उल्लेख नहीं किया गया तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी और सी हो जाएगा। अगर देखिए चरण का पूछा जाए कि प्रथम चरण और द्वितीय चरण किसके द्वारा शुरू किया गया तो उस पर ध्यान लगाइएगा और उस क्वेश्चन को आंसर दीजिएगा। और ये UPPCS RO ARO mains 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश स्वामी विवेकानंद ऐतिहासिक पर्यटन यात्रा योजना 2021 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा धार्मिक यात्रा के लिए निम्न में से किन व्यक्तियों के लिए आरंभ की गई थी? बुजुर्गों के लिए, महिलाओं के लिए, तो ये दोनों नहीं है, बुजुर्गों और महिलाओं के लिए नहीं है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, मजदूरों के लिए। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, मजदूरों के लिए। उत्तर प्रदेश सरकार ने मजदूरों के लिए उत्तर प्रदेश स्वामी विवेकानंद ऐतिहासिक पर्यटन यात्रा आरंभ की है और इस योजना के तहत उम्मीदवार को आवेदन प्रक्रिया को पूरा करना होगा और उन्हें सरकार की तरफ से बारह हजार रुपये धार्मिक स्थल की यात्रा पर जाने के लिए प्रदान किए जाएंगे। इस योजना का लाभ लगभग डेढ़ करोड़ श्रमिकों को दिया जाएगा तथा ये लोग इस योजना के माध्यम से गोरखनाथ मंदिर, हस्तिनापुर शहर जो कि मेरठ में पड़ता है, प्रयागराज धार्मिक स्थल, शांकभरी देवी मंदिर, विंध्यवासिनी देवी मंदिर मंदिर, अयोध्या, मथुरा, बनारस आदि धार्मिक स्थलों पर भी जा सकेंगे। संगम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो संगम योजना का मुख्य उद्देश्य है विकलांगों की कल्याण वृद्धि करना। ये भी UP UPPSC RO ARO 2021 के प्री में ये पूछा गया था 2021 में। तो RO ARO और पीसीएस के जितने भी क्वेश्चन हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप लोगों को टाइप समझ में आएगा कि हम जब योजना पढ़ेंगे तो उसमें क्या-क्या टाइप होना चाहिए। इसके बारे में अभी ये सात या आठ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, फिर इसके बाद बताएंगे कि योजना में क्या-क्या हमें पढ़ना होगा।
तो संगम योजना की बात की जाए तो संगम योजना का मुख्य उद्देश्य विकलांगों की कल्याण वृद्धि करने से है और यह योजना 15 अगस्त 1996 को प्रारंभ की गई थी। देखिए, आप इससे आशय समझिए कि कब प्रारंभ की गई। जब भी कोई पुरानी योजना पूछी जाएगी, जब भी कोई पुरानी योजना पूछी जाएगी, संगम योजना तो काफ़ी पुरानी है ना, 15 अगस्त 1996, 15 अगस्त 1996 की योजना है और 2021 में इसके बारे में पूछा गया है कि इसका उद्देश्य क्या है। तो इसका आशय क्या है कि 2021 का जब ये पेपर हुआ था उससे पहले करंट अफेयर्स के जब भी जिसने भी करंट अफेयर्स पढ़ी होगी तो उसको पता होगा कि इस योजना के तहत कोई ना कोई चरण सामने आया होगा, कोई ना कोई इसके लिए एक स्टेटमेंट सामने आया होगा, ये न्यूज में रही होगी, इसीलिए ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऐसी सभी योजनाएँ जो न्यूज में रहती हैं उनको हमें देखना होगा, चाहे वो कितनी भी पुरानी हो। ये 1996 की योजना जब 2021 में पूछ सकता है तो क्या 2000 की या दो उन्नीस सौ अट्ठानवे की या फिर 2004 की, 2005 की, 2010 की योजना क्या 2024 के पेपर में नहीं पूछ सकता है? तो ये ज़रूरी नहीं है कि योजना कितनी पुरानी है, लेकिन योजना जो न्यूज में रहती है वो क्वेश्चन में ज़रूर आएगी। तो ये चीज़ याद रखिएगा, चांसेस उसके सबसे ज़्यादा रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, वुमेन पावर लाइन 1090 योजना प्रारंभ की गई थी, कब की गई थी? ये प्रारंभ की गई थी 15 नवंबर 2012 को, और पूछा कब गया? 2017 में। देख लीजिए 5 साल बाद लगभग पूछा गया है। प्रारंभ कब की गई थी? 2012 में। उत्तर प्रदेश में राज्य पोषण मिशन संबंधित है। उत्तर प्रदेश में राज्य पोषण मिशन किससे संबंधित है? कुपोषण से संबंधित है। जो कुपोषित या अति कुपोषित बच्चों को कुपोषण से निजात दिलाने के लिए यह राज्य पोषण मिशन योजना उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई एक योजना है और यह भी यूपीपीएससी एसीएफ एग्जाम 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए अब कुछ देख लेते हैं कि हमें कोई योजनाओं में पढ़ना क्या-क्या होता है। ये चीज़ देख लेते हैं कि योजनाओं में पढ़ना क्या-क्या है। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। देखिए जितनी भी स्कीम हैं, स्कीम हैं, हम यहाँ पर सभी स्कीम की बात कर रहे हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश सरकार की स्कीम हो या इंडिया गवर्नमेंट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम हो, कोई भी स्कीम हो, हम हमें क्या-क्या चार चीज़ों पर विशेष ध्यान देना होगा। कौन-कौन सी चार चीज़ें? जैसे मान लीजिए कोई भी स्कीम, स्कीम ले लेते हैं और उसमें हमें देखना होगा कि ये प्रारंभ कब की गई। हालांकि ये वाला क्वेश्चन बहुत ही रेयर चांसेस रहता आने का, लेकिन आपको फिर भी देखना होगा प्रारंभ कब की गई, उद्देश्य क्या है, उद्देश्य क्या है और लक्ष्य क्या है, कोई लक्ष्य, अगर किसी स्कीम में कोई ना कोई लक्ष्य भी निर्धारित कर दिया जाता है कि इतने इतने साल तक हम ये काम पूरा कर लेंगे, जो हमने उद्देश्य बनाया उस उद्देश्य को कि एक लक्ष्य निर्धारित कर दिया जाता है कि इस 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 साल तक हम ये लक्ष्य हासिल कर लेंगे। तो लक्ष्य क्या है और करेंट टाइम में क्या वो न्यूज में है, और न्यूज में है तो वो किस बेस पर न्यूज में है, ये चीज़ भी आपको देखनी होगी। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा उद्देश्य से, लक्ष्य से, फिर इसके बाद में प्रारंभ कब हुई, और जो लास्ट ऑप्शन रहेगा क्वेश्चन पूछने का वो न्यूज का कारण कि आखिर ये न्यूज में क्यों है, कि हाल ही में चर्चित रही योजना यह किससे संबंधित, ऐसे पूछ लिया जाता है। हाल ही में चर्चित रही योजना का प्रारंभ कब हुआ है, जो भी योजना दे दी जाएगी। हाल ही में रही चर्चित योजना में बजट कितना निर्धारण किया गया है, इस प्रकार से क्वेश्चन योजना से संबंधित पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ है, गोमती कार्य योजना के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस जनपद में प्रदूषण न्यूनीकरण कार्यों पर समुचित बल दिया गया है? समुचित बल नहीं दिया गया है, याद रखिएगा नहीं दिया गया है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सीतापुर। सीतापुर पर बल नहीं दिया गया है। कौन सी? गोमती कार्य योजना। और प्रश्नकाल में गोमती नदी को घरेलू सीवेज से मुक्त करने हेतु गोमती कार्य योजना का प्रारंभ किया गया था। ये 2006 में यूपीपीएससी बीईओ के एग्जाम में पूछा गया था। भारत सरकार के पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के सहयोग से उन्नीस सौ तिरानवे में प्रारंभ किया गया था और उपयुक्त विकल्पों में सीतापुर में प्रदूषण न्यूनीकरण कार्यों पर समुचित बल नहीं दिया गया था। यहाँ पर एक चीज़ और याद रखिएगा, इस स्कीम, कोई भी स्कीम को पढ़ते हुए, क्या यह केंद्र प्रायोजित योजना है? केंद्र प्रायोजित है मतलब क्या ये केंद्र के द्वारा योजना चलाई गई है या फिर राज्य के द्वारा चलाई गई या फिर दोनों के द्वारा चलाई गई योजना है या फिर किसी विदेशी विदेशी संस्था की भी सहायता ली गई है। तो ये चीज़ आप लोग जरूर याद रखिएगा हर योजना में कि कौन सी सेंट्रल सेक्टर है और कौन सी सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है, मतलब प्रायोजित कौन सी है और कौन-कौन सी मिक्स योजना है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी होगी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। कौन सी केंद्र प्रायोजित, अगर राज्य की योजना पढ़ रहे हैं तो राज्य प्रायोजित कौन सी है और किसमें जो, या फिर आप लोग याद रखिएगा कौन सी योजनाएँ हैं जो दोनों के द्वारा चलाई गई, यानी राज्य सरकार या केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई योजना है, या फिर कौन सी योजना जिसमें विदेशी संस्था भी इसमें कुछ ना कुछ विधिक सहायता या फिर जो धन सहायता, किसी भी प्रकार की सहायता दे रही है। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, आत्मनिर्भर यूपी रोजगार अभियान कब प्रारंभ किया गया था? 26 जून 2020 को यह प्रारंभ किया गया था। कब? कोविड 19 की महामारी के बाद रोजगार सृजन, सृजन के उद्देश्य से प्रारंभ किया गया था इसे, और जिसमें उत्तर प्रदेश के 31 जिलों को, कितने जिलों को? 31 जिलों को चिन्हित किया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। देखिए, ये जो UPPSC ACF RF RFO का जो मेंस फर्स्ट पेपर हुआ था 2019 का, 19 का पेपर है, लेकिन 19 में नहीं हुआ था, बाद में हुआ होगा। तो बाद में जब ये पेपर हुआ था तब उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि कब प्रारंभ की गई है। अगर कोई भी योजना का जो क्वेश्चन इस प्रकार से आता कि कब प्रारंभ की गई है, तो याद रखिएगा अब उसके मोस्टली चांसेस होते हैं कि वो योजना हाल ही के वर्षों में चालू की गई है, प्रारंभ की गई है। वरना जितनी भी पुरानी योजनाएँ होती हैं उनके उद्देश्य पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, उनके उद्देश्य, उनके लक्ष्य पर ध्यान दीजिएगा, बस क्वेश्चन वहीं से फंसेगा, उसके बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। और जो हाल ही की योजनाएँ होती हैं एक दो सालों के अंतर्गत, उसमें आप लोग प्रारंभ कब की गई, उद्देश्य क्या है, किसको लाभ मिल सकता है, किसको लाभ नहीं मिल सकता है, ऐसी सभी चीज़ों पर जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उन पर आप लोग ध्यान दे लीजिएगा, उनको हाईलाइट कर लीजिएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब देखिए, अगर ये क्वेश्चन दोबारा पूछा गया तो ये उद्देश्य से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसका उद्देश्य क्या था, इसमें उत्तर प्रदेश के कितने जिले शामिल किए गए हैं, या फिर इस योजना के अंतर्गत कोई अन्य जिला शामिल किया जाता है तो यह न्यूज में आ जाएगा, और जैसे ही न्यूज में आ जाएगा तो इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, शारदा सहायक समादेश विकास परियोजना के मुख्य लक्ष्य निम्नलिखित में से क्या हैं? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? पहले हम लक्ष्य पढ़ लेते हैं। पहला दिया गया है कृषि उत्पादन बढ़ाना, दूसरा है बहुफसली खेती द्वारा भूमि उपयोग के प्रारूप को बदलना, तीसरा है भू प्रबंधन का सुधार करना। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सभी तीनों हो जाएंगे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये तीनों ही इसके लक्ष्य हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा फरवरी 2013 में अधिसूचित पीड़ित मुआवजा योजना के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन से आच्छादित हैं? तो कौन से आच्छादित हैं? हत्या पीड़ित ये भी है, इसके बाद में यौन दुष्कर्म पीड़ित ये भी आच्छादित है, युद्ध पीड़ित आच्छादित नहीं है, तेजाब के हमले से पीड़ित ये भी आच्छादित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, जितनी भी योजना इंपॉर्टेंट होंगी उसके लिए आपको हम टिक करवा देंगे।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। कथन दिया गया है, एसर्शन दिया गया है, उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र योजना ग्रामीण युवा शक्ति को अपने ही ग्राम की शिक्षा द्वारा सेवा करने का अवसर उपलब्ध कराती है। कारण, मानकानुसार अध्यापक छात्र अनुपात को बनाए रखना इसका उद्देश्य है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी एसर्शन रीजन दोनों सही हैं और एसर्शन रीजन की सही व्याख्या करता है। सही व्याख्या क्या है? रीजन है एसर्शन की। तो याद रखिएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। और 60 से 70% चांसेस ये होते हैं कि अगर ए और आर दोनों सही हैं, एसर्शन और रीजन दोनों सही हैं, तो ऑप्शन आपका यही बनेगा कि सही व्याख्या करता है। और अगर ऐसा होता है कि आर नहीं सही है तो आप लोगों का ऑप्शन मोस्टली आपका बनेगा तो, तो मतलब एक तरीके से बनी जाएगा कि आर गलत है ए सही है। लेकिन अगर दोनों सही हैं तो 40% चांसेस रहते हैं कि व्याख्या नहीं करता, लेकिन उससे कुछ ना कुछ संबंध निकालना होगा आपको। अपनी जनरल लाइफ से रिलेटेड संबंध निकाल लीजिए, उससे भी पता चल जाता है इस ऐसे क्वेश्चन में। तो आप लोग 60% से या 70% चांसेस रहते हैं कि व्याख्या भी यानी एक्सप्लेनेशन भी ठीक होता है। तो ऑप्शन ऐसे ऑप्शन पर जरूर टिक लगा दीजिएगा, वो आपके ज़्यादातर चांसेस रहेंगे सही। छोड़ने से अच्छा उस पर रिस्क ले लीजिए। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान वही योजना लागू की गई थी ऑप्शन डी 1992 में। और यूपीपीसीएस मेंस जीएस फर्स्ट में 2015 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित sodic land reclamation project second हेतु उस जनपद को चिन्हित कीजिए जो परियोजना के लिए चयनित नहीं है। तो कौन सा नहीं है? सीतापुर परियोजना के लिए चयनित नहीं है। 7 जून 2009 को उत्तर प्रदेश सेडिक लैंड रिक्लेमेशन परियोजना द्वारा प्रदेश के 24 जिलों में ऊसर एवं बीहड़ भूमि सुधार संबंधित 6 वर्षीय परियोजना प्रारंभ की गई थी। ये इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं क्योंकि ये योजना अब एक्सपायर हो चुकी है। 2009 से चालू की गई थी और कब दो, 2015 में ये खत्म हो गई है। 6 वर्ष के लिए चालू की गई थी, तो इस पर ध्यान मत दीजिएगा। उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य क्या है? उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य है औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना। क्या है? औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का आरंभ कब किया गया? 18 जून 2001 को किसान मित्र योजना का आरंभ किया गया था। अगला क्वेश्चन, लखनऊ योजना संबंधित है विकास से, कौन से विकास से संबंधित, किस विकास से है? राइट आंसर सड़कों के विकास से, सड़कों के विकास से ये संबंधित है। और यह भारतीय सड़क कांग्रेस द्वारा 1981 ईस्वी में महत्वाकांक्षी योजना के रूप में लखनऊ योजना प्रारंभ की गई थी। रिलायंस निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में गैस आधारित ऊर्जा उत्पादन परियोजना है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, ज्ञानदीप शिक्षा योजना उत्तर प्रदेश में प्रारंभ की गई थी, कब प्रारंभ की गई थी? 2002 में प्रारंभ की गई थी ज्ञानदीप शिक्षा योजना। अगला क्वेश्चन, कल्प योजना संबंधित है, प्राथमिक शिक्षा से कल्प योजना संबंधित है और इस योजना के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षा से संबंधित इस योजना का मुख्य उद्देश्य विद्यालयों को समाज से जोड़कर उसमें आध्यात्मिक माहौल, स्कूलों में राष्ट्रगान एवं सरस्वती वंदना गाया जाना, इस प्रकार के माहौल को तैयार करना था इस योजना का उद्देश्य। उत्तर प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम आरंभ किया गया था, 1995 से प्रारंभ किया गया था। UPPCS mains GS first paper में 2012 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। मिड डे मील कार्यक्रम का प्रारंभ 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से माना जाता है, तथापि इसका प्रारंभ भारत में 1960 के दशक में ही हो गया था। यह कार्यक्रम कक्षा में बच्चों को भूख से बचाने, नामांकन तथा उपस्थिति बढ़ाने, सभी जाति के बच्चों के में सामाजिकता को बढ़ावा देने उद्देश्य से प्रारंभ हुआ था। तो ये इसके उद्देश्य हैं, ये चीज़ भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। यह सर्वप्रथम तमिलनाडु में तत्कालीन मुख्यमंत्री के कामराज द्वारा लाया गया था। किसके द्वारा लाया गया था? सर्वप्रथम तमिलनाडु में लाया गया था। याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है। उत्तर प्रदेश में प्रारंभिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान कब शुरू किया गया? स्कूल चलो अभियान वर्ष 2000 में शुरू किया गया था और यह 2012 में UPPCS मेंस में क्वेश्चन पूछा गया था। प्रारंभिक शिक्षा के लिए सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ 2000-2001 में हुआ था। इसका मूल उद्देश्य सभी को निःशुल्क शिक्षा व सभी को ज्ञान देना है। क्या है? सभी को ज्ञान देना है। आप लोग कमेंट में बताइए कौन से संविधान संशोधन के तहत आर्टिकल ट्वेंटी फर्स्ट ए यानी शिक्षा का अधिकार और जो हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़, ड्यूटीज़ हैं उसमें ग्यारहवां, ग्यारहवीं ड्यूटीज़ और डीपीएसपी में कब जोड़ा गया था, शिक्षा के अधिकार से संबंधित कौन से अनुच्छेद में, अनुच्छेद तो बताए दिए हैं, कौन से संविधान संशोधन में ये चीज़ें जोड़ी गई थी।
अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ कब किया गया था? विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ अक्टूबर 2001 में किया गया था। इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Akash global studies पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। वहां से आप लोग चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और इसकी पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं रिवीजन के लिए। बहुत ही अच्छे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इनको आप लोग जरूर डाउनलोड करिएगा और पढ़िएगा, एक बार रिवीजन जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन, द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ था 2001 में शुभारंभ हुआ था, 1 जुलाई 2001 में। उत्तर प्रदेश में क्रियान्वित की जा रही निम्नलिखित योजनाओं में से कौन सी केंद्रीय सरकार की योजना नहीं है? गंगा एक्सप्रेसवे ये एक ऐसी योजना है जो केंद्रीय सरकार की योजना नहीं है। गंगा एक्सप्रेसवे 15 जनवरी 2008 से उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई सड़क परियोजना है। यह नोएडा से बलिया तक जाएगी। यह एक्सप्रेसवे 8 लेन का होगा, जिसका शिलान्यास लखनऊ में मायावती जी ने किया था। देखिए, याद करिए, ये क्वेश्चन उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि अब ये बनकर तैयार हो गया है, लेकिन क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। स्वावलंबन योजना निम्नलिखित में से किस उद्देश्य की पूर्ति करती है? महिलाओं को प्रशिक्षण एवं कौशल प्रदान करना, ये उद्देश्य की पूर्ति करती है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कितने जिलों में पहले मुख्यमंत्री महामाया मोबाइल अस्पताल योजना प्रारंभ की गई है? राइट आंसर है 15 में की गई है, 15 जिलों में। अगला क्वेश्चन है, तालीम उत्तर प्रदेश सरकार की एक योजना है। अब इसके बारे में कुछ कथन दिए गए हैं, उनको पढ़ते हैं। दूरदर्शन द्वारा ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा के प्रसार हेतु, क्या ये सही है? जी बिल्कुल सही है। विश्वविद्यालय तथा उच्चतर विश्वविद्यालय तथा उच्चतर विद्यालयों में कंप्यूटर शिक्षा के प्रकाश में नियमित, तो ये गलत हो जाएगा। अगला है, चुने हुए अभ्यर्थियों को खेल के प्रशिक्षण हेतु, ये भी गलत हो जाएगा। सभी विद्यार्थियों को प्रारंभिक स्तर पर उर्दू भाषा से परि-, परिचय हेतु, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन ए और बी, सॉरी ऑप्शन एक नंबर और चार नंबर स्टेटमेंट सही हैं। चलिए कूट से देख लेते हैं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, एक एवं चार। अगला है, गैस हॉल, गैसो हॉल पायलट परियोजना उत्तर प्रदेश में आरंभ की गई थी आंवला में। आंवला में यह परियोजना प्रारंभ की गई थी, महत्वपूर्ण नहीं है। अगला देखिए जो कि महत्वपूर्ण है, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? दोनों ही सत्य हैं। यह लघु तथा मध्य स्तरीय मध्यम स्तरीय उद्योगों को वित्तीय सहायता प्रदान करता है। यह लघु तथा मध्यम क्षेत्र की सेवा इकाइयों को वित्तीय सहायता प्रदान करता है। नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर चुनना है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम किसका वित्तीयकरण नहीं करता है? राइट आंसर पर्यटन संबंधी उद्योगों का वित्तीयकरण नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल हैं। तो उत्तर प्रदेश में वर्तमान राज्यपाल हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये उस टाइम का क्वेश्चन है तो इस पर आप ध्यान मत दीजिए। अभी कौन है? आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल। तो ये चीज़ याद रखिएगा। ये उस समय का क्वेश्चन है 2013 का, यूपी कांस्टेबल प्री में पूछा गया था। इतना ध्यान मत दीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन आप लोग कौन क्या है ऐसे इस प्रकार के वीडियो देख लीजिए, इसमें आपको समझ में आ जाएगा। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री गोरखपुर मठ के अध्यक्ष भी थे? कौन से मुख्यमंत्री हैं जो गोरखपुर मठ के अध्यक्ष भी थे? जो अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं वह गोरखपुर के गोरखपुर मठ के अध्यक्ष भी हैं, अध्यक्ष भी थे। याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए इनके बारे में देख लेते हैं। श्री योगी आदित्यनाथ गोरखनाथ मंदिर और मठ के मुख्य पुजारी भी हैं और एक राजनेता भी हैं। वर्तमान में श्री योगी जी आदित्यनाथ या श्री अजय सिंह बिष्ट, इनका जो नाम है अजय सिंह बिष्ट, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। इनका जन्म 5 जून 1972 में पंचुर पौड़ी गढ़वाल उत्तराखंड में हुआ था। श्री आदित्यनाथ जी गोरखनाथ मंदिर के पूर्व महंत अवैधनाथ उत्तराधिकारी हैं तथा हिंदू वाहिनी राष्ट्रवादी समूह के संस्थापक भी हैं। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2018 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गंगा नदी के जल ग्रहण क्षेत्र में हरित क्षेत्र को बढ़ाने और मृदा अपरदन को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योजना की शुरुआत की गई थी? तो गंगा हरितिमा, गंगा हरितिमा योजना की शुरुआत की गई थी अप्रैल 2018 में। अभी भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत हस्तनिर्मित कागज के उत्पादन के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले को चुना गया था? जालौन जिले को चुना गया है। 24 जनवरी उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया जाता है, उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश की स्थापना होती है, तो इसीलिए 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और 24 जनवरी 2018 को उत्तर प्रदेश के दिवस के अवसर में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जिला एक उत्पाद, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, आपको जानकारी के लिए बता दें, जितने भी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट से संबंधित प्रोडक्ट थे और कौन से जिला से संबंधित हैं उसका वीडियो आपके लिए बना दिया गया है और चैनल पर भी पड़ चुका है, तो उसको आप लोग जरूर देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोग पक्का समझिएगा कि किस जिला से संबंधित कौन सा प्रोडक्ट है, कौन सा उत्पाद है, याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश के जालौन जिले को हस्तनिर्मित कागज के उत्पादन के लिए चुना गया, जबकि अलीगढ़ जिले को ताले एवं हार्ड के लिए, हार्डवेयर सामान के लिए चुना गया था। ये चीज़ याद रखिएगा। काला नमक चावल की किस्म को एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत उत्तर प्रदेश के किस जिले को चुना गया था? सिद्धार्थनगर जिले को चुना गया था। 2018 में भी ये देखिए लगातार क्वेश्चन पूछा जा रहा था। जो 2018 का एग्जाम हुआ था यूपी पुलिस कांस्टेबल का, उसमें हर शिफ्ट में, और इस बार भी लगभग लगभग जित जो भी एग्जाम हुए हैं, 10 शिफ्टों में यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम हुए हैं, इन्होंने एक सिंपल सा पैटर्न पकड़ लिया था और उसी पैटर्न पर आधारित सारे क्वेश्चन थे, मतलब हर शिफ्ट के क्वेश्चन थे। याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऐसे पीवाईक्यू को एनालिसिस जरूर करिएगा, क्योंकि पीवाईक्यू एनालिसिस से हमें बहुत सी जानकारी मिल जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य की पुलिस का आदर्श वाक्य है सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा? सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा। राइट आंसर उत्तर प्रदेश। इसका अर्थ क्या होता है? आपकी सुरक्षा हमारा संकल्प है, और ये उत्तर प्रदेश पुलिस का संकल्प है। उत्तर प्रदेश पुलिस का आदर्श वाक्य भी कह सकते हैं, सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा। परित्राणाय साधुनाम विनाशाय चतुष्ट चतुष्टकताम, ये क्या है? ये इसका संस्कृत भाषा में है। अच्छे का संरक्षण बुरे का विनाश। और यह अठारह में गठित उत्तर प्रदेश पुलिस उत्तर प्रदेश में दो लाख छत्तीस हज़ार दो सौ छियासी वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में तकरीबन एक सौ अट्ठानवे करोड़ लोगों की सुरक्षा मुहैया कराती है। उन्नीस दशमलव आठ, सॉरी यहाँ पर कर लीजिए उन्नीस दशमलव आठ करोड़, उन्नीस दशमलव आठ करोड़। अगला क्वेश्चन, गोकुल पुरस्कार परियोजना संबंधित है घी उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, या फिर पेड़ा उत्पादन से, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो गोकुल किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, डाक कर्मयोगी पोर्टल का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है लगभग चार लाख ग्रामीण डाक सेवकों की क्षमताओं में वृद्धि करना। निम्न में से किस राज्य में भारत के प्रथम अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया था? उत्तर प्रदेश में किया गया। और यूपी ट्रिपल एस सी पेट 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था। भारत के प्रथम अमृत सरोवर का उद्घाटन उत्तर प्रदेश राज्य में किया गया। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने 13 मई 2022 को भारत के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया। यह रामपुर जिले में है। कहाँ पर है? रामपुर जिले में।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में डैश के प्रचार हेतु कन्या सुमंगला योजना की शुरुआत की गई है। राइट आंसर, लड़कियों के लिए स्वास्थ्य एवं शैक्षणिक मानक के प्रचार हेतु यह योजना की शुरुआत की गई है, जिस इस योजना की शुरुआत 25 अक्टूबर 2019 में की गई है। कब की गई? 25 अक्टूबर 2019 में इस योजना की शुरुआत की गई है और इस योजना के अंतर्गत जिस परिवार में कन्या जन्म लेगी उस परिवार को पंद्रह हजार रुपये दिए जाएंगे और हर परिवार में अधिकतम दो बेटियों को इस योजना का लाभ मिल सकता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में डैश हेतु सबरी संकल्प अभियान की शुरुआत की गई थी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुपोषण दूर करने के लिए यह शुरुआत की गई थी, जबकि यह 29 जिलों में सबरी संकल्प योजना की शुरुआत की गई थी। कितने जिलों में? 29 जिलों में। याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, किशोरी बालिका योजना वर्ष में डैश दिनों के लिए विद्यालय में उपस्थित ना होने पर लड़कियों को संतुलित आहार प्रदान करने की पेशकश करती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 300 दिनों के लिए। 21 फरवरी 2019 को किशोरियों के हितों को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किशोरी बालिका योजना शुरू की गई थी। बस ये इंपॉर्टेंट है, इतना याद रखिएगा और 300 दिन वाला भी याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना पीएम किसान के तहत लाभ प्राप्त करने के संबंध में उत्तर प्रदेश राज्य को कौन सा स्थान प्राप्त है? पहला स्थान प्राप्त है। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश के लाभार्थी इस, इसका लाभ उठा रहे हैं। और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत 24 फरवरी 2019 में की गई थी और इसके तहत सभी किसानों को 6000 प्रतिवर्ष वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लाभ प्राप्त करने के संबंध में उत्तर प्रदेश राज्य को पहला स्थान प्राप्त है। और ये अभी न्यूज में रहेगी क्योंकि 5 अक्टूबर को इसकी किस्त जारी की जाएगी। तो जब भी किस्त जारी की जाती है तब ये न्यूज में रहती है, क्योंकि उस समय कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि या तो बहुत ज़्यादा रुपए प्रदान किया जाता है, मतलब ज़्यादा का मतलब क्या है कि बजट बहुत ज़्यादा हो जाता है कि बहुत से किसान इसके इसमें रजिस्टर्ड हो गए हैं और इतना बजट हो जाता है, या फिर हो सकता है कि उसमें स्थान का इधर उधर हो जाए, उत्तर प्रदेश का दूसरा हो जाए, महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश या राजस्थान का पहला हो जाए, या फिर जहाँ जनसंख्या, लेकिन लेकिन क्या सिंपल सी बात है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या ज़्यादा है तो इस उत्तर प्रदेश का ही लगभग स्थान ज़्यादा रहेगा। और नगरीय जनसंख्या भी बहुत कम है उत्तर प्रदेश की, ग्रामीण पर, ग्रामीण बेस पर आधारित पूरा प्रदेश है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया दस्तक अभियान निम्न में से किससे संबंधित है? दस्तक अभियान जापानी इंसेफेलाइटिस का उन्मूलन, जापानी इंसेफेलाइटिस का उन्मूलन इससे संबंधित है। ग्राम विकास अधिकारी 22/12/2018 को जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट सेकेंड में ये क्वेश्चन पूछा गया था।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत दो वर्ष 2016 की कक्षा 12 में उत्तीर्ण चयनित छात्राओं को प्रोत्साहन हेतु कितनी धनराशि प्रदान की गई थी? राइट आंसर ये तीस हजार रुपये प्रदान की गई थी। देखिए ये क्वेश्चन पूछ लिया गया, रिपीटेड क्वेश्चन है 2016 में। ऐसे ही मान लीजिए पीएम किसान सम्मान निधि से क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि कितनी धनराशि प्रदान की गई है, टोटल धनराशि की बात पूछ ली जा सकती है। वैसे तो सभी को पता है कि छः हज़ार रुपये प्रतिवर्ष मिलता है। अगला क्वेश्चन, श्री अखिलेश यादव के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पत्रकार को पत्रकारों की मदद एवं सहायता हेतु किस हेल्पलाइन नंबर को प्रारंभ किया गया था? 1880 यह एक हेल्पलाइन नंबर है जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पत्रकारों की मदद एवं सहायता हेतु ये प्रदान किया गया था, प्रारंभ किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस कक्षा में उत्तीर्ण होने का प्रोत्साहन, यह क्वेश्चन एक बार आ चुका है, ऑप्शन डी इसका बारहवीं कक्षा में राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में समाजवादी सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य में वृद्धावस्था पेंशन की धनराशि कितने से बढ़ाकर कितनी की गई है? ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 300 से 400। ऐसा नहीं कि सेम टू सेम ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लिया जाए, एक पैटर्न ये रहेगा, क्वेश्चन में बदलाव होगा लेकिन पैटर्न यही रह सकता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश राज्य में वृद्धावस्था पेंशन की जो धनराशि है, जो धनराशि है एक बार फिर से बढ़ाई गई है। योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा भी ये धनराशि बढ़ाई गई है, याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है और ये पूछा गया था 2016 में, जब 2016 से पहले ये बढ़ाई गई होगी धनराशि, अब फिर से बढ़ाई गई है तो ये फिर से पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। तो अगर पूछ लिया जाए कि करेंट टाइम में कितनी धनराशि है तो आप लोग बताइएगा कि छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष या फिर पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मंथ पर मंथ, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो करेंट टाइम में पाँच सौ रुपये प्रति मंथ है, प्रति महीना है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना कब प्रारंभ की गई है? राइट आंसर जनवरी 2014 में प्रारंभ की गई है। 28 जनवरी 2014 को इसको मंजूरी दी गई है और ई पेमेंट के माध्यम से पाँच सौ रुपये प्रति माह पेंशन मिलती थी इसमें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टैंड अप इंडिया स्कीम का प्रारंभ किस शहर में किया था? कहाँ किया था? नोएडा में किया था। स्टैंड अप इंडिया स्कीम का प्रारंभ नोएडा में किया था। किस जगह पर? सेक्टर बासठ में। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार की एक जिला एक उत्पाद योजना का लक्ष्य उत्तर प्रदेश में डैश को प्रोत्साहित करना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वदेशी एवं विशेष उत्पाद, इनको प्रभावित करना है। और एक नई पहचान के लिए दिलाने के लिए 24 जनवरी 2018 को उत्पाद को एक नई पहचान दिलाने के लिए 24 जनवरी 2018 को यह योजना प्रारंभ की गई थी। कब प्रारंभ की गई? 24 जनवरी 2018 को। अब ये क्वेश्चन मुश्किल है पूछा जाए कि कब प्रारंभ की गई, लेकिन फिर भी आप लोग याद रखिएगा। लेकिन क्वेश्चन क्या बन सकता है कि मान लीजिए कन्नौज जिले का उत्पाद कौन सा है ओडीओपी के तहत, मैनपुरी का कौन सा है मैनपुरी, अलीगढ़ का कौन सा है, अलीगढ़ का कौन सा है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जा सकते हैं। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, ये चीज़ की लिस्ट आपको पूरी प्रोवाइड करा दी जाएगी जिनको आप लोगों को याद करना होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। इस पीडीएफ को आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। मिलते हैं ऐसे अगले शानदार वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।